आज हमें 281 डेज होके हमारे इस कंट्रियोस प्रोटेस्ट को जो कि हमारी वन और डिमांड है रिलोकेशन और ट्रैश्मेंट टू जम्मू जब तक गाटी में जो ट्रेरिजम है वो पूरा वाइप आप नहीं हो जाता और इसी संदर में हम आने वाला जो हमारा त्योहार है मह अपिल करते हैं कि आने वाला जो पर्व है महाश्यवडात्री पर यहां पर जितने भी हमारे एंप्लोई इनकी सब की सेलरीज पिछले साथ-साथ-साथ-8 महीने से बंद है हम चाहते हैं कि इस आने वाले जो हमारा महापर्व है इससे पहले हमारी जो पैंटनेक्स एलरीज हैं वो रिलीज की जाए ताकि हम अपना जो यह पर्व है एक खुशी से मना पाए इसके साथ साथ यह भी बताना चाहेंगे कि पिछले कुछ दिनों से ट्रेटर जो है पहले आया हुआ है और हम गौर्मेंट से यही बोलते हैं कि जितने भी हमारी प्रॉब्लम्स जितने भी थ्रेट लेटर जीते हमारे इशूज इनको एक सेंजिटिव सेंजिटिव से देखा जाए और हमारी जो इसे लिए और वो तुरंट शिवरात्री से पहले ऑन हुमेने ट तनक्वाइब बंद रखती है अभी कश्मीर जाना हमारे लिए स्वभाइक नहीं है क्योंकि वहां हम नहीं जा सकते अभी आप देख सकते हैं ग्राउंट ग्राउंट रियालिटी जो कश्मीर वैली में है वो सामानिय नहीं है हमारे माइनॉल्टीज के लिए तो एक तरफ बारमला के SSP कहते हैं कि अपने employees को वहां की आप यहां पर नहीं आए आपके लिए सही नहीं है दूसरी तरफ डीडियोस कहते हैं कि आप आओ जॉइन करो तो salary मिलेगी तो आप खुद सोचिए एक तरफ से administration हमारे अगेंस्ट है और एक तरफ से हमारे साथ है तो आप समझे administration में अभी खुद बीच में कुछ gaps हैं तो आप हमें बताएं कि हम किस की तरफ जाएं किस की सुनें तो शिवरातरी पे हमें बहुत ज़्यादा उमीद है अपनी बीजेपी सरकार से की जो employees अभी अपनी जान की सुरक्षा मांग रहे हैं चले काफी देर से हम यहां बैठे हम दो शिवरातरी के हर अभी सर पे कड़े हमारी सजरी वह वह मीले तो ऑन मिले खाएंली कमकरा पर नहीं परीसिक सिस धी पर झाल